नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ भंडारे वाले आलू की सब्ज़ी, और वो भी काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बनाऊँगी। इतनी भी ज़्यादा नहीं, पर जैसे हम रोज़ाना घर घर में सब्ज़ी बनाते हैं उससे तो ये काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बनाऊँगी मैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये इतनी टेस्टी लगती है ना पूरी पराठे रोटी चावल के साथ। उसके लिए मैंने गैस को ऑन करके कुकर रख दिया और इसमें मैंने डाल दिए ढाई किलो कच्चे आलू। देखिए आलू जो है ना, मैंने ज़्यादा बड़े भी नहीं लिए और ज़्यादा छोटे भी नहीं, मीडियम साइज़ के लिए हैं। तो ये ढाई किलो आलू है। ये कुकर में डालने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे पानी दो ग्लास जितना। कुकर का ढक्कन दे देंगे और इसे हम तीन से चार विसल यानी कि तीन से चार सीटी आने तक पकाएँगे। जैसे पक जाए, प्रेशर निकल जाए, उसके बाद ही ढक्कन को खोलना, इसे बर्तन में निकाल लेना। उसके बाद यहाँ पर देखिए मैंने ले लिया है एकदम लाल लाल अच्छे वाले टमाटर। ये तकरीबन एक किलो मैंने टमाटर लिए अच्छे लाल लाल, और अच्छे से वॉश भी कर लिया था मैंने टमाटर को। आलू अब ठंडे हो गए हैं तो इसके ऊपर का छिलका हम निकाल लेंगे। काफ़ी आसानी से छिलके निकल जाएँगे। गरम गरम हो ना तब नहीं छीलना, आपको लग भी सकता है और छिलके भी ना कभी-कभी नहीं उतरते हैं। देखिए सारे आलू मैंने छील लिए और ये जो टमाटर है ना, इसके ऊपर से थोड़ा सा काट कर हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ये एक किलो टमाटर है, ढाई किलो आलू है। तो जैसे कि मैंने आपको कहा, रोज़ाना जैसे हम सब्जी बनाते हैं घर के लिए, उससे ये थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में है। अब ये जो टमाटर है कटे हुए, इसे हम मिक्सर में डालेंगे और इसे ढककर हम पीस लेंगे। तो मैंने ना दो बार ऐसे किया क्योंकि काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी थी। तो एक बार मैंने टमाटर डाले, इसे पीस लिया। इसी तरह से बाकी बचे टमाटर डालकर उसे भी पीस लिया और एक बर्तन में ये सारी मैंने जो प्यूरी है वो निकाल ली। अब चलिए आलू, भंडारे वाले आलू बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए देखिए गैस को ऑन करके एक बड़ा सा बर्तन मैंने रख दिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ तेल। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसके अंदर डाल दिया है एक से, एक से दो कप जितना तेल डाला है। जैसे ही गर्म हो गया तो तीन चम्मच राई, दो चम्मच जीरा और यहाँ पर ना आठ से दस हरी मिर्ची मैंने बारीक काट कर डाली है। पंद्रह से बीस मैंने इसके अंदर कड़ी पत्ते डाल दिए हैं। पाँच से छः तेज पत्ता और एक चम्मच भरकर हींग, एक से आधी चम्मच क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी है ना, इसीलिए सबको अच्छे से भूनने के बाद ये पीसे हुए टमाटर इसके अंदर डालेंगे और इसे लगभग हम अच्छे से भूनेंगे एक से दो मिनट तक। उसके बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ मसाले। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसके अंदर डाल दिए सबसे पहले एक बड़ा, एक से दो चम्मच जितनी हल्दी पाउडर, तीन चम्मच धनिया पाउडर, दो से तीन चम्मच लाल मिर्च पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। फिर भी सब्जी में जो भी मैंने मसाले डाले ना, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। और बस इसे अच्छे से मिक्स करना है। देखिए इस तरह से मिक्स करने के बाद इसे ढककर आपको पकाना है मध्यम आंच पर, यानी कि मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक।
यहाँ पर लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं और देखिए कुछ इस तरह से हो गया तो अच्छे से इसे हम मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम खुला ही पकाएँगे दो से तीन मिनट तक। जब तक ये पक रहा है ना, मैंने यहाँ पर ले लिया उबले हुए आलू। अब इसे देखिए इस तरह से हमें मसल कर डालना है हाथों से। आलू को काट कर नहीं डालना है क्योंकि भंडारे वाले आलू है ना, इसी तरह से बनाए जाते हैं। आप क्या करें, यहाँ एक एक करके मसल कर डाल सकते हैं या फिर एक बारी में क्या करें, पहले जिस बर्तन में ये उबले हुए आलू छील कर आपने रखे ना उसमें मसल ले, फिर एक साथ भी सारे आप आलू डाल सकते हैं। इससे काफ़ी आसानी हो जाती है। और बस अब इसे अच्छे से आपको मिक्स करना है ताकि सारी जो ग्रेवी है वो आलू के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। ये सब्ज़ी इतनी आसान है, बिना लहसुन प्याज के है तो काफ़ी आराम से आप इसे बना सकते हैं। देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ तकरीबन चार से पाँच ग्लास जितना पानी। जैसे कि मैंने आपको कहा कि ये ज़्यादा मात्रा में, ज़्यादा क्वांटिटी में बनाई गई है इसीलिए तो बस अच्छे से मिक्स करना है और लगभग इसे हमें सात से आठ मिनट तक पकाना है। बीच बीच में मिक्स करते रहिएगा और इसे पका लीजिएगा। यहाँ पर लगभग सात से आठ मिनट हो गए हैं और हमारे ये बढ़िया सी भंडारे वाले आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार है। बस थोड़े से धनिया के पत्ते डाल दे और इसे फिर से मिला ले। ये बढ़िया सी आलू की सब्ज़ी तैयार है, इसे ज़रूर ट्राई करना और वीडियो कैसी लगे ज़रूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।